Welcome to Bright Education YouTube channel. तो बच्चे देखिए, ये नया notification निकल के आया है दर्पण की तरफ से। दर्पण जो पोर्टल है, आप वहाँ पे जो अप्लाई किए थे वहाँ से एक नोटिस दिया गया है। ये नोटिस है क्या? ये notification में ये कहा गया है कि जो स्टूडेंट का सिलेक्शन ना मिला हो, आपने कॉलेज में अप्लाई किया है, पाँच कॉलेज में या चार कॉलेज में, आपकी मर्जी, इसके बावजूद भी आपको वहाँ पे सिलेक्शन नहीं मिला है, ठीक है। और कुछ स्टूडेंट ऐसे भी थे जिनको पता ही नहीं था कि दर्पण एक पोर्टल होता है, उसके अंदर जाके हमें अप्लाई करना है। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो इससे वंचित रह गए, मतलब छूट गए थे, जो अप्लाई नहीं किए थे, और प्लस जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ हो, नोट सेलेक्ट नोट सेलेक्ट दिखाया है हर कॉलेज में, वो बच्चे भी फिर से अप्लाई कर सकते हैं। आपको फिर से दर्पण एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी दे रहा है। 20 सितंबर से आपको यह Darpan portal में फिर से एप्लीकेशन सबमिटेड खोल दिया जाएगा और ये 20 से 22 तक चलेगा। 20 से 22 से आप री एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपका सिलेक्शन मिला हो या ना मिला हो। जिसका मिला है उसके लिए तो कोई टेंशन ही नहीं है, जिसको कहीं भी सिलेक्शन ना मिला वो बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। जो बच्चे दर्पण में कभी अप्लाई ही नहीं किए थे, वो जानते ही नहीं थे, उनको मालूम ही नहीं था कि दर्पण में अप्लाई किया जाएगा, इसके बाद हमारा एडमिशन होगा, तो वो बच्चे भी जो वंचित है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बावजूद यहाँ पे और दिखाया गया है कि ये जो लिस्ट है, सिलेक्शन का लिस्ट है, वेटिंग लिस्ट, आपका सिलेक्शन लिस्ट जो भी है, ये आपका 23 से 24 सितंबर के अंदर कंप्लीट कर दिया जाएगा। आपको जो आप अभी अप्लाई करेंगे, 20 तारीख से जो पोर्टल फिर से शुरू होगा, और अप्लाई करने के बाद आपका लिस्ट कब आएगा। देखिए, हालांकि ये Darpan portal ये क्यों फिर से एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी दिया, ये अपॉर्चुनिटी इसलिए दिया जा रहा है कि हर कॉलेज में अभी जो एडमिशन चल रहा है, एडमिशन चलने के बाद वेटिंग लिस्ट भी का भी एडमिशन होगा, ये भी होने के बाद, ये सब होने के बाद कितने सीट बचते हैं, किन कॉलेज में कितना सीट बचेगा, वो सीट देखते हुए दर्पण ने कहा कि आप आराम से देख सकते हैं किस कॉलेज में कितना सीट है और आप अपना अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि इस बार चांस मिलने की बहुत ज़्यादा गारंटी है कि चांस मिलेगा ही बहुत सारे स्टूडेंट को इस बार जो अप्लाई होगा। और बात है कि ये 25 सितंबर को आपको 11 बजे ये आपको लिस्ट मिल जाएगा कि आ, किन किन बच्चों का नाम आ चुका है किन कॉलेज में। इसके बाद आपका एडमिशन भी 27-28 के अंदर कंप्लीट होगा, ठीक है। Admission process with the twenty seventh September two thousand twenty one to to twenty eight September तक आपका एडमिशन प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो ये था Darpan portal का मेन notification, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, यहाँ पे नीचे एक मिनट, नीचे वही है आ, दिखाया गया है कि copy to the special Commercial of the government Assam Secondary Education Department of favor to the kind information, the chairman of ASEC of favor uh, to kind information. ये कौन कौन लोग हैं इनके अंदर मिले हुए हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट का जो यह notification को लागू करने में उनका योगदान है, तो वो नीचे दिया गया है। हालांकि इससे हमसे कोई मतलब है नहीं, बस आपका मेन notification ही इम्पोर्टेंट था जो मैंने बतला दिया। बाय the way, इसके बाद बावजूद भी आपकी अगर कोई डाउट है, कोई प्रश्न है, कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेरी है, उसका जवाब दे सकूं। तो बाय बाय, टेक केयर।